बॉलिवुट के खिलाडी अक्षे कुमार के सितारे इन दिनों बुलंदे उपर हैं एक तो उनकी फिल्म में बैक टू बैक सूपर हिट हो रही हैं दूसरा फिल्हाल उनके पास सबसे ज़्यादा फिल्मे हैं फिल्हाल अगर इंडस्ट्री में कोई सबसे ज़्यादा बिज्जी है तो कोई और नहीं बलकि अक्षे कुमार है वहीं अब लिजे खिलाडी कुमार को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है जिसे जानने के बार पूरा बॉलिवुड हैरान होने वाला है खबरों की माने तो अक्षे को बॉलिवुड के जाने माने प्रेडियूसर वासू भगनानी ने अपनी एक नई फिल्म के लिए पूरे 120 करोड रुपए का ओफर दिया है बताया जा रहा है कि इस साल जब अक्षे सितंबर में अपनी फामली के साथ छुट्या मनाने गए तब वो वहाँ प्रेडियूसर वासू भगनानी से मिले थे दोनों की एक बड़े प्रोजेक्ट को लेकर बात चीत हुई और वासू ने ही अपनी नई फिल्म के लिए अक्षे को 120 करोड रुपए का ओफर दिया अगर अक्षे वासू के फिल्म साइन करते हैं तो वो बॉलिवोड में सबसे ज़्यादा फीस लेने वाले एक्टर बन जाएंगे वैसे भी केसरी और मिशन मंगल की ताबर तोड कमाई के चलते अक्षे की और भी ज़्यादा डिमांड बढ़ती जा रही है फिल्हाल अक्षे बॉलिवोड में सबसे बड़ी फिट मशीन बन गए हैं जो इस फिल्म में भी काम कर रहे हैं वो सौ करोड से ज़ादा की ही कमाई कर रहे हैं कहना गलत नहीं होगा कि फिल्हाल अक्षे का गोल्डन पीरियड चल रहा है उनकी ब्रेंड वैल्यू और उनके बॉक्स ओफिस के आंकरों के चलते ही उन्हें इतना बड़ा ओफर मिला है वैल देखने वाली बात तो अब ये होगी कि अक्षे और वासु भगनानी अपने नए प्रोजेक्ट को लेकर कब तक ऑफिशल या अनौसमेंट करते हैं बात करें खिलाडी कुमार की आने वाले फिल्मों की तो दिवाली के मौके पर उनकी फिल्म हाउस फुल फोर रिलीज होने वाली है इस फिल्म में उनके साथ काफी सारे स्टार्स नजर आने वाले हैं इस फिल्म के अलावा वो गुड न्यूज, सूर्य वैंशी, लक्ष्मी मॉम, प्रित्वी राज और बच्चन पांडे में भी दिखाई देंगे वैसे आपको क्या लगता है? अक्षे को एक फिल्म के लिए 100 करोड रुपे मिलना चाहिए या नहीं? हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बॉलिवुड से जुड़ी खबरों को जाननी के लिए बने रहें हमारे साथ